Hey guys, welcome back once again to another video. मेरा नाम है दीपांशु और मैं स्टडी वीज़ास और वर्क वीज़ा से रिलेटेड वीडियोस बनाता हूँ। आज के इस वीडियो में आपके लिए स्पेशल लेकर आए हैं कि Malta में एवरेज सैलरीज क्या होती है, टैक्स रेट्स क्या होते हैं, बोनसेस कितने मिलते हैं, सोशल सिक्योरिटी कंट्रीब्यूशन क्या होता है और सबसे इंपॉर्टेंट Inhand Salary कितनी होती है। क्योंकि गाइस यहाँ पर काफ़ी टैक्सेस रहते हैं जो डिडक्ट होते हैं, उसके बाद आपको जो है आपकी टेक होम सैलरी या बैंक अकाउंट में जो सैलरी क्रेडिट होती है। दोस्तों आपने सुना तो बहुत होगा कि विदेश में सैलरी काफ़ी ज़्यादा होती है, लेकिन उसके कंपैरेटिवली जो टैक्स रेट्स है वो भी काफ़ी ज़्यादा होते हैं। तो वही चीज़ें आज सारी इस वीडियो में जानेंगे, तो मेरे साथ वीडियो में एंड तक बने रहिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो दोस्तों अगर हम Malta के Taxation system की बात करें तो Malta में जो Taxation system है वो Progressive Taxation system है। मतलब अगर आपकी सैलरी हाई होती है तो जो आपके टैक्सेस है वो भी बढ़ेंगे। मतलब अगर आप अमीर हो रहे हैं तो आपको Malta की गवर्नमेंट को भी अमीर करना पड़ेगा। तो यहाँ पर जो टैक्स के स्लैब्स है वो गाइस ज़ीरो परसेंट से लेके थर्टी फाइव परसेंट तक का अमाउंट आपको टैक्स के रूप में पे करना पड़ेगा। तो वह सब चीज़ें जानेंगे, लेकिन उसके पहले हमें दो तीन टर्म से जो जानना बहुत ज़रूरी है। सबसे पहली टर्म तो guys social security contribution. Social security contribution में आपकी सैलरी का टेन परसेंट अमाउंट जो है वो आपको पे करना पड़ेगा as a social security contribution. अब ये है क्या चीज़ दोस्तों, काफ़ी यूरोपियन कंट्रीज़ में आपको जो है सोशल सिक्योरिटी कंट्रीब्यूशन पे करना पड़ता है क्योंकि इसके काफ़ी बेनिफिट्स होते हैं। जैसे कि कभी आप अगर सिक हो जाते हैं तो आपको सिक लीव लेना पड़ती है, राइट? तो उसका भी अगर आपको पेमेंट, उसका भी पेमेंट मिलता है। सपोज अगर आप मैटरनिटी लीव लेते हैं तो मैटरनिटी लीव का भी पेमेंट आपको मिलता है। सपोज अगर आप, आ, आपकी पेंशन का पेमेंट, अगर कुछ भी इंजरी हो जाती है हेल्थ इंश्योरेंस में कवर रहता है, और बहुत सारे बेनिफिट्स जो सिटीजन्स को, रेसिडेंट्स को मिलने चाहिए वो सारे बेनिफिट्स इनमें हमें मिलते हैं। तो ये चीज़ I think ये सारी कंट्रीज़ को कहीं ना कहीं अडॉप्ट करना चाहिए। सेकेंड जो है टैक्स रेट्स। टैक्स रेट्स में दोस्तों जो हमारा पर्सनल इनकम टैक्स आता है वो हमें पे करना पड़ता है। तो ये दो मेन टैक्स है जो हमें पे करने पड़ते हैं। और साथ ही इसके आता है Bonus की मैंने बात करी थी दोस्तों। तो Bonus में दोस्तों यहाँ पर जो है एक स्मॉल परसेंटेज है जो हर थ्री मंथ्स में पे किया जाता है। ये जो Bonus था इससे आप आपके थोड़े बहुत लिविंग एक्सपेंसेस को कवर कर सकते हो। अब हम जानते हैं कि यहाँ पर टैक्स रेट्स का जो स्लैब है वो कैसा होता है। तो स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे सिंगल रेट्स दिए हुए, मैरिड रेट्स दिए हुए और पेरेंट रेट्स दिए हुए हैं। तो अगर आपकी सैलरी 9100 यूरोस पर ईयर से कम है तो आपको कोई भी टैक्स नहीं पे करना है, जीरो परसेंट टैक्स। अगर आपकी सैलरी 9101 यूरो से लेकर 14000 तक है तो आपको 15% टैक्स पे करना पड़ेगा एंड सो ऑन। और ये जो टैक्स है दोस्तों ये inclusive of social security contribution है और साथ ही साथ पर्सनल इनकम टैक्स भी है। पूरी टेबल को रीड नहीं करने वाला हूँ, आप इसको आराम से देखकर रीड कर सकते हो और पता लगा सकते हैं कि अगर आपकी सैलरी कितनी है और कितना टैक्स आपको पे करना रहेगा। नेक्स्ट अगर हम बात करते हैं कि यार यहाँ पर एवरेज सैलरी कितनी है, तो दोस्तों यहाँ पर एवरेज सैलरी 15,000 यूरोज से लेकर 20,000 यूरोज पर ईयर तक के बीच में रेंज करती है। जनरली अगर कहूँ तो 18,000 यूरोज की यहाँ पर एवरेज सैलरी है।
तो सपोज अगर आपकी सैलरी एवरेज सैलरी 18,000 है, मतलब आपकी पर्सनल इनकम जो है ग्रॉस सैलरी जिसे कहते हैं हम लोग, अगर वो 18,000 है तो कितनी इनकम आपकी सैलरी हाथ में आने वाली, इन हैंड आने वाली, मतलब नेट इनकम सैलरी कितनी होगी, तो वो कैलकुलेट करके जानते हैं। तो स्क्रीन पर आप देख पा रहे होंगे माल्टा सैलरी कैलकुलेटर, इसमें लिखा हुआ है कि ईयरली सैलरी हमने रखी है 18,000 यूरोज, 18,000 यूरोज ईयरली सैलरी है तो इसका 10% होता है 1,800 यूरोज, जो कि मैंने बताया था आपको सोशल सिक्योरिटी कॉन्ट्रीब्यूशन में जाता है, और सोशल सिक्योरिटी कॉन्ट्रीब्यूशन को ही हम कहते हैं नेशनल इंश्योरेंस। तो वही चीज़, वो दोनों एक ही चीज़ है। उसमें हमारे एटीन हंड्रेड, एटीन हंड्रेड यूरोज जो है डिडक्ट हो गए। उसके बाद जो टैक्स है वो पर्सनल इनकम टैक्स है, जिसमें हमारे 1685 यूरोज डिडक्ट हुए हैं। उसके बाद फाइनली हमारी सैलरी बच रही है 14,515 यूरो की। और इसी बीच आपको दिख रहा होगा कोला, जो कि बोनस है, जैसा मैंने आपको बताया था कि बोनस होता है, कॉस्ट ऑफ लिविंग अलाउंस बोलते हैं उसको, वो जो कि आपको 3 मंथ्स में मिलता है, जो वेरी लिटिल अमाउंट, जो कि इसमें बताया गया है 512 यूरो का। वो आपकी सैलरी पर डिपेंड करता है कितनी सैलरी, उसके अकॉर्डिंगली आपको कॉस्ट ऑफ अलाउंस मिलता है। अब अगर हम मंथली देखें दोस्तों तो 1500 अगर हमारी सैलरी है तो हमें 1200 मिल रहे हैं, तो हमारा 300 यूरोस का लॉस हो रहा है। लॉस तो नहीं कहूँगा, मतलब ये तो बेनिफिट ही होता है हमारे लिए अगर हम गवर्नमेंट को पे कर रहे हैं तो। तो 300 यूरोस हमें जो है टैक्स के रूप में पे करने पड़ते हैं। अगर मैं इंडियन रुपीज़ में कहूँ तो करीबन छब्बीस सत्ताईस हज़ार रुपये हमें टैक्स के रूप में पे करने पड़ेंगे। और अगर हमारे एनुअली बात करें, ईयरली बात करें तो हमें 3500 यूरोस जो है टैक्स के रूप में पे करने पड़ेंगे। अगर इंडियन रुपीज़ में कहूँ तो करीबन 3 लाख के आसपास जो है वो हमें साल का टैक्स पे करना पड़ेगा अगर हम यहाँ पर जॉब करते हैं तो। तो इस तरीके से गाइज आप लोग आपके टैक्स को कैलकुलेट कर सकते हैं। और जैसा मैंने बताया था आपको कि सोशल सिक्योरिटी कंट्रीब्यूशन सिर्फ 10% होता है, ऐसा नहीं कि हर किसी के लिए 10% है, वो एक एवरेज सैलरी पर्सन के लिए 10% होता है। लेकिन जैसे ही आपकी सैलरी बढ़ती जाती है तो आपका सोशल सिक्योरिटी कंट्रीब्यूशन तो कम होता है, लेकिन आपका जो टैक्स, टैक्स है, पर्सनल इनकम टैक्स, वो बढ़ते जाता है। तो ये एक डिफरेंस, और काफ़ी थोड़े बहुत और भी डिफरेंसेस से काफ़ी रिलीफ मिलती है आपको, रिफंड मिलते हैं कुछ केसेस में। तो वो केसेस के लिए वो अलग से बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा, जो कि मैं नहीं चाहता। मैं सिर्फ आपको एक बेसिक कैलकुलेशन बताना चाहता था जिससे कि आप इजीली समझ पाए कि यार मेरी अगर इतनी सैलरी होगी तो मैं इतना इन हैंड मुझे मिलने वाला है। तो 1500 अगर आपकी सैलरी है यूरो तो आपको मिलने वाला है 1200 इन हैंड। तो आज के लिए यही, और अगर मैंने कुछ टॉपिक छोड़ दिया है या कोई डाउट आपको आता है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, और इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं फिर हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care.